नमस्कार दोस्तो आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये खुबसूरत सा बेवी कैप लाए हूँ ये कैप 0 से 3 मन बेवी के लिए है ये कैप बेवी के पूरे कान को कवर करेगा बनाना बहुत ही आसान है और देखियो कितना खुबसूरत डिजाइन है डिजाइन बहुत ही आसान है बहुत जल्दी बनता है और बहुत ही कम उनमें ये त्यार हो जाता है आपका आधे गंटे में ये आप इस कैप को आसानी से बना सकते हैं यदि आपको इसे बड़ा बनाना हो तो आफंदे बढ़ा के बड़े बच्चों के लिए भी बना सकते हैं देजाइन बहुत ही आसान है और बनाना बहुत ही आसान है। बनाना बहुत ही आसान है बहुत जल्दी बनके त्यार होता है और बेहत कुपसूरत आप इसे एक बार जरूर ट्रै कीजिएगा और वीडियो फूरा देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह समझा है तो पहली लाइन में मैंने सभी फंदे सीधे बुन लिये अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में और पहले फंदे में ऐसे पॉल वाइस लाइड डालेंगे उनको दूसरी तरफ कर देंगे अब शेस फंदो को हम सीधा बुनेंगे तो यह हमारा दूसरा लाइन है और दूसरे लाइन में भी यानि रॉंग साइड से भी हम सभी फंदो को सीधा बुनेंगे तो हम दोनों साइड से फ्रंट से भी और बैक साइड से भी दोनों साइड से हम सीधा सीधा बुनते हुए टोटल सोला लाइन बुनेंगे जिससे आठ फंदो की धारियां सामने से भी आ जाएंगी और आठ फंदो की धारियां पीछे से भी आ जाएंगी तो 16 लाइन बुनके मैं आपको दिखाती हूँ देखिये friends, मैंने 16 लाइन सीधा सीधा बुना है यानि सामने से भी सीधा और पीछे से भी सीधा जिस से 8 उल्टे फंदों की धारियां सामने से और 8 पीछे से आगे हैं और शोलर लाइन बुनने के बाद छे लाइन प्रेन बुना है यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से सभी फंदे उल्टे यानि 22 लाइन कपलीट हो चुगा है अब 23 लाइन में हम फंदे को डिक्रेज करेंगे तो चलिए देखते हैं कि यह हम कैसे करेंगे तो छे फंदा हम सीधा बनेंगे पहला फंदा स्लिप कर लिया फिर पांच फंदे सीधे तो ये हो गया छे फंदे सीधे अब दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बनते हुए दो का एक करेंगे फिर नेक्स्ट दो फंदो को लेंगे पहले तीसे फंदे में फिर चौते फंदे में दोनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे तो यहाँ पर हमने दो फंदे डिक्रीज कर लिए अब तेरा फंदे हम सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और तेरा तेरा फंदा सीधा बनने के बाद फिर हम दो फंदो को लेंगे और सीधा बनते हुए दो का एक करेंगे फिर दो फंदो को हम लेंगे और इस बार हम बैक लूप से बनाएंगे और दो का एक करेंगे नेक्स्ट तेरा फंदे हम सीधा बनेंगे फिर हमें चार फंदो से दो फंदा बनाना है तो पहले दो फंदो को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे नेक्स्ट दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे फिर हम तेरा फंदा सीधा बुनेंगे तेरा फंदा सीधा हो गया अब फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और front loop से दो का एक करेंगे next 2 फंदो को एक साथ लेंगे और back loop से 2 का एक कर देंगे last में 6 फंदे बचेंगे तो इन्हें हम सीधा बन लेंगे और wrong side से हम सभी फंदो को उलटा बन लेंगे तो हम फिर सामने की तरफ आ गए और यह हमारा 25 वा लाइन है तो हम 5 फंदे सीधा बुनेंगे, पहला फंदा स्लिप कर लिया, फिर 2, 3, 4, 5, फिर 2 फंदो को एक साथ लेंगे, देखिए, यहां पे हमने फंदा घटाया था, तो यह फंदा और इसके पहले वाला फंदा हम 2 फं करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे हम लेंगे और बैक लूप से 2 का एक करेंगे, पिछली लाइन में हमने 13 फंदे बीच में रखे थे, अब की एक एक फंदा घट जाएगा, तो हो जाएगा 11 फंदा, तो एक फंदा हमने इधर घटा लिया, अब दूसरा फंदा इस साइट से घटेगा, तो 11 फंदा हमने सीधा बुन लिया, अब देखिए इन दो फंदो को हमें एक साथ लेना है, और फ्रंट लूप से 2 का एक करेंगे, नेक्स्ट दो फंदो को एक साथ लेंगे, और बैक फिर हम 11 फंदे सीधा बुनेंगे, 11 फंदा सीधा बुनने के बाद फिर हमें 2 फंदो को एक साथ लेना है, और दो का एक करना है, तो इस तरह हमारे हर सीधी लाइन में 8 फंदे कम हो रहे हैं, हर सीधी लाइन में देखिए, एक जगा पे 2 फंदे, फिर हम 4 जगा कम कर रहे हैं, यानि कि हमारे 8 फंदे हर सीधी लाइन में घट रहे हैं, अब लास्ट में देखिए, 5 फंदे बचे हैं, इन्हें हम सीधा बुननेगे, रॉंग साइड में हमेशा हमें रॉंग साइड में सभी फंदों को उल्टा बुनना है, कोई फंदा भी decrease नहीं करना है न बढ़ाना है न घटाना है बस जितने फंदे हैं उन्हें हमें उल्टा बुल लेना है तो देखिए फ्रैंट्स ये हमारा 27 वा लाइन है अब हम 4 फंदा सेधा बनेंगे फिर next 2 फंदो को देखें यहां हम फंदे decrease कर रहा है तो 2 फंदो को एक साथ लेंगे और फ्रंट लूप से 2 का एक करेंगे फिर next 2 फंदे एक साथ लेंगे और बैक लूप से 2 का एक करेंगे तो एक फंदा इधर घट गया और दूसरा फंदा हमारा यहां घटेगा तो 27 लाइन में देखिए 9 फंदे बचे हैं दोनों जहां हम फंदे घटा रहा है इसके बीच में 9 फंदे बचेंगे तो 27 लाइन में 9 फंदा उन 30 लाइन में हो जाएगा 2 फंदे और घट जाएगे हो जाएगा 7 फंदा 31 लाइन में 5 फंदा 33 लाइन में 3 और 35 लाइन में फंदे घटते हुए दोनों दिवाइद जहां हम फंदे घटा रहे हैं वहाँ पे सिर्फ बीच में एक फंदा ही बचेगा तो 35 लाइन में हम फिर मिलेंगे आप फंदा घटा ये मैं भी घटा रही हूँ तो देखिए friends ये हमारा 35 लाइन है अब लास्ट में देखिए एक फंदा बचा है तो अब हम दो फंदो को एक साथ लेंगे सिधा बुनते हुए दो काएक करेंगे नेक्स दो फंदे को एक साथ लेंगे और बैक लूप से सिधा बना देगे फिर एक फंदा सीधा, देखिए अब हमारे बीच में सिर्फ एक ही फंदा बचा है, फिर दो फंदो को हम लेंगे सीधा बनते हुए, फ्रंट लूप से सीधा बनते हुए दो का एक, नेक्स दो फंदो को लेंगे और बैक लूप से सीधा बनते हुए दो का एक करेंगे, एक फ करते रहें कि उस्थारी दिशारी प्लिए अमपहर Diese को दो लेटे जाएंगे और दो का एक जाने जाएंगे यह हमारा 37 वा है आज हमने 67 फंदों से शुरू किया था और हर सीधी दें में हमारे 8 फंदे घटे हैं तो साथ लाइन हमने घटाया है साथ सिधी लाइन में 56 फंदे घट गए 67 फंदे थे 56 फंदे घट गए बचा 11 फंदे अब हम इन्हें दो-दो को एक साथ लेके सीधा बने में दो लिया दो फिर दो फिर दो फिर दो फिर दो फिर दो और लास्ट में एक फंदा है इसे सीधा तो हम अब सिर्फ छे फंदे बचेंगे अब क्या करेंगे कि धागा थोड़ा हम नंबा लेंगे काटेंगे तो हमने धागा सुई में डाल लिया अब इसे हम ऐसे बैक साइट से इन सभी फंदो में इस शाड़ालेंगे तो सभी फंदे हमारे सुई पे आ गए अब हम इसको ऐसे कीचेंगे और एक राउंड अब हम फिर से सभी फंदों में इसे सुई को डालेंगे और इसको ऐसे टाइट कर देंगे ये देखिए हमारा ऐसे बद गया अब हम इसको ऐसे फुल कर देंगे अब हमारा सामने वाला हिस्सा जो है वो अंदर की तरफ आ गया और अब हम इसे सिल देंगे तो देखिए फ्रांस हमने इसे सिल लिया अब क्या करेंगे कि जहां हमने ये सिलाई की है उसको ऐसे पकड़के और इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे इसे हम फुल कर लेंगे उसके बाद हम निशान लगा लेंगे देखिए फ्रेंड यहां हमने निशान लगाया है तो अब इसको छोड़के हम आठ यह देखिए जो आसे तीरशी लाइन गई है इसको हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ अब यहां से हम फंदा उठाना शुरू करेंगे एक, दो, और इसको ऐसे लपिटते जाएंगे दो, दो, आज, दो, तीन, चार, पाँ, छी, तीन, चार, पाँ, छी, सार्द, आट, जय खी, निशान वाला नौ और फिर इसके इधर आठ हम गिनेंगे यानि तूटल हम सत्रा फंदे उठाएंगे तो ये नौ हो गया 10 11 12 13 14 15 16 17 तो हमने टूटल शत्रा फंदे उठा ले है थाएंगे तूटल शत्रा फंदे उठा लेएंगे अब इन फंदों को हम सीधा बुलेंगे, पहले फंदे में ऐसे पॉल वाइस लाई डालेंगे, और उन दूसरी ओर कर देंगे, और सभी फंदों को हम सीधा बुलेंगे. तो हमने सभी फंदों को सीधा बुल लिया, अब हम सामने के तरफ आ गये. तो पहले फंदे में ऐसे पॉल वाइस स्लाई डालेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, अब दूसरे और तीज़े दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे, और सीधा बुलेंगे, दो काहें करेंगे. शेस फंदों को हम सीधा बुनेंगे तो देखिए फ्रंट्स अब लास्ट के तीन फंदे बचे हैं तो दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे और लास्ट फंदा सीधा रॉंग साइट से हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे सत्रा फंदे थे दो फंदे घट जाने से अब रह गया है पंदरा फंदे तो हम पहले फंदे में ऐसे पॉल वाइस लाई डालेंगे उनको दूसरी तरफ कर लेंगे और फिर हम दो फंदों को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे तो यहाँ पे हमने फिर एक फंदा घटा दिया अब फिर शेस फंदों को हम सीधा बुनेंगे और लास्ट के तीन फंदों तक पहुज़ेंगे अब लास्ट के तीन फंदे रह गया हैं तो फिर दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे और लास्ट फंदा सीधा तो इस तरह हर सीधी लाइन में हम दो फंदे कम करेंगे एक फंदा इस साइड से और एक फंदा इस साइड से और यह तब तक कम करेंगे जब तक कि सलाई में हमारे 5 फंदे न रहा जाए तो वह तक पहुंच के मैं आपको दिखाते हम तो देखें फ्रेंड्स 5 फंदे रह गए हैं हमने 17 फंदे उठाए थे 5 फंदे रह गए हैं यानि कि 12 फंदे हमने घटा ले हैं अब देखें क्या करते हैं पहले फंदे को हम एसे पॉल वाई सराइ डालेंगे उन दूसरी ओर करेंगे और अब की तीन को हम एक साथ लेंगे तीन फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बूंते हूए तीन का एक कर लेंगे और लास्ट में एक फंदा बचा है जिसे हम सीधा बने तो अब हमारे सराई पे तीन कंदे रह गए हैं और अब हम इसकी दूरी बनाएगे तो दूरी बनाने के लिए हमें डबल पॉइंटेड निडल की आउशकता होगी यानि जिसके तूनु पॉइंट नुपीले होते हैं यानि गले वाली सलाई तो अब क्या करेंगे अब हमें इसको हम ऐसे पल्टेंगे नहीं बल्कि यहां इसको ऐसे सरकाएंगे और फिर हम तीनों फंदों को सीधा बनेंगे तीनों फंदों को सीधा बना और फिर अब हम इसको ऐसे सरका देंगे फिर तीनों फंदों को सीधा बुलेंगे फिर हम इसको सरकाएंगे फिर तीनों फंदों को सीधा बुलेंगे फिर सरकाएंगे फिर तीनों फंदों को सीधा बुलेंगे तो देखिए फ्रांस इस तरह बुलने से ये गोल सा दोरी बनेगा देखिए जो बच्चे को गड़ेगा नहीं तो हम लगबग पाँच या छे इंच तक ऐसी दोरी बना लेंगे तो दोरी कंप्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रांस कितनी संदर गोल सी दोरी बने हुई है तो दोरी बनाने के बाद हम क्या करेंगे एक फंदे में अब हम सलाई में दो बार उन लपेट के सीधा पिर उन को अपनी ओर करेंगे फिर इसी फंदे में एक बार और दो बार सलाई में उन लपेट के सीधा तो हमने एक फंदे से तीन फंदे बना लिए नेक्स्ट फंदे में भी हम तीन फंदे बनाएंगे इसलाई में दो बार उन लपेट दे हुए छे फंदे हो गए अगले फंदे में भी हम तीन फंदे बनाएंगे एक उन अपनी उर किया ये दूसरा फंदा हो गया और फिर इसी में एक बार और दो बार उन लपेट के सिधा बुन लिया तो ये हो गया तीसरा फंदा अब हम wrong side में हैं तो फंदो को उल्टा बुनते जाएंगे और इसे कھोलते जाएंगे उल्टा बुना कोल दिया पुल्टा बुना खोल दिया तो अब हमारे तीन फंदों से नौ फंदे हो गए है अब हम फिर सामने की तरफ आए तो अब हम इस लाइन में सबी फंदों को पुल्टा ही बुने गए अब हम रॉंग साइड से है सबी फंदों को उल्टा बुनेंगे और पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले पे चढ़ा देंगे अब हम फंदों को बाइंड आफ करना शुरू करती है इस लाइन में हम सबी फंदों को बाइंड आफ करती है कर दो कर दो तो देखिए फ्रेंट्स प्यारा सा बेबी कैप बनके त्यार है यह कैप बेबी के पूरे कान को ढगेगा और बहुत ही अरम दायक नहीं है तो फ्रेंट्स कैप आपके सामने है आशा है यह डिजाइन आपको पसंदाय होगा तो आप भी अपने बेबी के लिए इसे बनाएए यदि आपको यह डिजाइन पसंदाया है तो आप इसे लाइक कीजिए अपने फ्रेंट्स और फैमली में शेयर कीजिए थैंस पूरवचित झाल